कि अधियों वेल्कॉमियों अलेट लोकेसर अल्लेम्टेड इस्टाडी जोन सोच चल रही है क्लास सैंपल पेपर सेल्यूशन इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस पेपर कह लिजे या प्रीविए सियर क्वेश्चन पेपर कह लिजे मैथमेटिक्स की और करते हैं कुछ इंपॉर् पहले आपने गलत किया थे फिर सही हो गया अपसर अप्रोब्लम चली कॉस इंवर्स एक्स हलाकी एक लास ट्वल्ट का क्वेश्चन है ओके तो अभी आपको यह नहीं करना है फाइंड दसाइन ऑफ यह भी आपको नहीं करना है कॉच्छ नबर त्री नौ कॉच्छ नबर फ इस प्लस एवं कोमा एट इस एन को माक्स फ्लस वाई एन्य प्रोब्लम नौ सर्थ और के तो कंपेरिजन करना सिंपल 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 एस एक इस इस इन को एक इस एक सिकल तो three and vice two five right चलिए, next question number 7, sin square x plus sin square 2x equals to 1, दीखें, trigonometric equation हमारे syllabus से वैसे तो out हो चुका है, बट फिर भी जितना है, उसको हमको कीच कीच करके आंगे हमको बनना पड़ेगा, clear बटा? तो यह इस question को हम बेखें तो कैसे करेंगे यहाँ पर, we have the equation sin square x plus sin square 2x equals to 1, यही यह बटा equation हमें पास, देखें कैसे solve करते हैं, यह sin square x तो हमें पास ठीक है, sin square 2x को सबसे पहले मैं लिख सकता हूँ, sin 2x का whole square, clear? हाँ सर्थ, equals to 1, now sin 2x का whole square equals to 1 को, हम यहाँ पर लिखेंगे, sin square x plus sin 2x equals to 2 होता है, 2 sin x cos x का whole square equals to 1, done? हाँ जो, sin square x plus 4 sin square x cos square x equals to 1, अब यहाँ से बचों sin square x का माना जाएगा, सो 1 plus 4 cos square x equals to 1 हो जाएगा, ओके, आज सर्थ, now 1 plus 4 cos square x equals to 1, बस हम इतना ही इस question में कर सकते हैं, हमको यहीं तक इसको करना है, clear? क्योंकि इसके आँगे technometric solution की तरफ यह question चला जाएगा, और वो हमको करना नहीं है, और एक पार्टेस में थोड़ा सा और simplify कर सकते हैं, क्योंकि मैं, वैसे भी नहीं हो गई, चली देखते हैं, तो एक पार्ट तो इसका solution का हमारे पास यह हो चुका है, देखिए, तो question number seven में क्या किया गया है, sin square x को, one minus cos two x upon two, और one plus cos, one minus cos four x upon two, क्योंकि यहाँ पे, जो दूसरा हमारे पार्ट था, वो कितना था, विटा, sin square two x, clear? तो हमारे पास जो identity होती है, कौन सी identity होती है, one minus cos two x equals to two sin square x, clear पेटा? one minus cos two x equals to two sin square x, तो one minus cos two x by two equals to two हो जाएगा पेटा, sin square x, ओके? तो यहाँ पे यह चीज़ बन जाएगी, one minus cos two x upon two equals to sin square x, तो one minus cos two x by two इसे put कर दिया, और one minus cos four x by two इसे put कर दिया, two two LCM लेके cancel हो जाएगा, और one plus one से two से two cancel हो जाएगा, तो यह equation हमारे पास बन जाएगा, तो इस तरीके से भी ultimately हम ला सकते हैं, इसके बाद solution वाला पार्ट हमारे से लिबस से हट गया, तो उसको हम ध्यार नहीं देंगे, next question number eight की बात करते हैं, question number eight, कितना answer? one, बिल्कुल सही है, question number eight का solution one, i to the power 30 plus i के पार 40 plus i के पार 60 value बन आ गई है, चलिए, nine, ten छोड़ दिजे, 11 भी छोड़ दिजे, इसके बाद आते हैं, question number 12, बना की नहीं बना आपसे, बन गया, answer कितना है इसका, answer इसका, बताई इसका कितना है, 400, बिल्कुल सही है, actually इस question को देखके ही आप समझ सकते हैं, यहाँ पे, an a, a, dash, compliment के लिजे, intersection b compliment आप से पूछा गया है, जिसकी वैल्यू क्या होती है, a compliment, intersection b compliment, यह रेखे, यह अपने पास question है, यह मेरे पास value है, a compliment, intersection b compliment, तो हमने इसको देखा है, कि n a bar, intersection b bar, equal to n a union b का whole bar, बुली बिटा होता है कि नहीं होता, यहाँ सर्थ, and this may be written as, n u minus n a union b, है ना बिटा, यहाँ वैल्यू सर्थ, because हम जानते हैं, जो formula होता है हमाँ पास, a bar, a का compliment equal to universal set minus, यहाँ पे हमाँ पास, जो है, हमको सबसे पहले, a union b निकालना होगा, जो आपने निकाल लिया होगा, simplify के लिए, और a union b को अपने universal set से minus कर दियोगा, universal set यहाँ पे 800 है, clear, हाँ सर, आगे answer, हाँ सर, तो universal set से minus करने के बाद, आपके पास में answer आगे होगा, इस तरीके से, done बिटा, हाँ सर, चलिए, then, इसके बाद हमारा आता है, question number, 13 लेखते हैं, so if alpha and beta are the root of the equation, this, then find the value of alpha square plus beta square, नहीं बनाए यह, नहीं सर, चलिए देखते हैं, यह quadratic equation का एक simple problem है, देखना है, चलिए देखे, कैसे करते हैं इस question को हम लोग, यहाँ पर दीगया है, if alpha and beta are the root of the quadratic equation, x square minus bx plus c, then the value of alpha square plus beta square, so जो हमारा पास equation है, x square minus bx plus c equals to 0 है, यदि मैं इसमें alpha plus beta करूँगा, तो देखो बेटा, sum of the 0 is equal to होता है, minus of b upon a, भूले यह सोनो, तो minus b थो यहाँ खोदी, b यहाँ खोदी minus b है, और upon 1, so यह आजागा beta b, clear? alpha n to beta कितना आजागा beta? c upon a, c की value c है, और a की value 1 है, so it will be c by 1 equal to c, right? यहाँ सर्थ, अब आपसे alpha square plus beta square पूछा जा रहा है, देखिए, एक आहाँ पे आप identity लगा सकते हैं, आपको बनती है identity यह, कि alpha plus beta का whole square, equals to alpha square plus beta square, plus 2 alpha beta, कहिए होती है कि नहीं होती है? यहाँ पे alpha plus beta square plus 2 alpha beta, तो यहाँ पे alpha plus beta की value हमको b पता है, का whole square equals to, यह तो हमें चाहिए है, हाँ सर्थ, इसको रोक लेंगे, और plus 2 alpha beta, means 2 alpha and 2 beta कितना है? c है बिटा, clear? यह सर्थ, यह सर्थ, तो b square और 2c यहाँ चला जागा, 2c b square minus 2c, equals to alpha square plus beta square, clear की not clear? हाँ सर्थ, नोट कलेंगे, यह सर्थ, नोट कलेंगे, यह सर्थ, चलें अगले कोशिन क्यों, अगला कोशिन आपने छोड़ दिया, if p is the sum of the odd terms, and q is the sum of the even terms, of the expansion, x plus a की पावर n, then prove that, p square minus q square equal to, यह हो जाएगा, बुले clear? आज सर्थ, नहीं बनें आपसे? नहीं सर्थ, देखिए, एक तो पहले मैं, solution से समझने का प्रियास करता है, इसको, even terms, और odd terms, ठीक है ना? आज सर्थ, even terms और odd terms, इन लोगों ने, sum of the even terms को, पी ले लिया है, और sum of the odd terms को, q ले लिया है, clear? यह सर्थ, और कहे रहे हैं कि, प्रूफ करिये कि, इसका जो expansion बनेगा, p square माइनस q square, वो हो जाएगा, x square माइनस a square की पावर n, ठीक है? आज सर्थ, चलिए, देखिए, पहले solution से देखने कोशिश करते हैं, यहाँ पर हमाएँ पास में, x plus a की पावर n, equal to p plus q, if the sum of the odd terms, and q is the sum of the even terms, in the expansion, x plus a की पावर n, चलिए रिखिए, तो इसको solve करते हैं, if p is the sum of odd terms, and q is the sum of even terms of the expansion, x plus a, whole to the power n, तो यह दी हमाएँ पास ही expansion दी गई है, x plus a, whole to the power n की, तो देखिए, सबसे पहले मैं expansion लिखता हूँ, x plus a, whole to the power n में, ठीक है बिटा? आज सर्थ, कहरा कि p is the sum of the odd term, तो सिबसे पहला item हो जाएगा, odd term, nc0, plus nc, एक मिनट यहां गलती करती मैंने, nc0, x to the power n, फिर, nc1, into x, की power n minus 1, into a, की power 1, फिर, nc2, x की power n minus 2, a to the power 2, and so on, इस तरीके से यह expansion बन जाएगी, x plus a की power n, clear है? हाँ सर्थ, अब दूसरी, जो expansion, हम जान बुच करके हम बना रहे हैं, यहाँ पे हम expansion बना रहे हैं, पिटा, x minus a, whole to the power n, ओके? तो यह क्या हो जाएगा, nc0, nc0, x की power n, minus nc1, x to the power n minus 1, a की power 1, plus nc2, x की power n minus 2, a की power 2, देखिए, यदि मैं add करता हूँ बेटा इसको, ठीक है? आशा. तो मेरे पास क्या आएगा? मेरे पास आएगा, autumn कसम, आएगा की नहीं आएगा? आशा. चली, मैं add कर देता हूँ यहाँ पे इसको, यह मैंने बेटे इसको यहाँ पे add कर दिया, तो यदि मैंने add कर दिया, तो देखिए क्या आएगा? x plus a की power n, plus x minus a की power n, equal to, देखिए, यह autumn से पहला जोड़ जाएगा, तो 2 लिख देता हूँ यहाँ पे में, nc0 x की power n, कई होगा की नहीं होगा? आशा. बिल्कुल हो जाएगा यह, then इसके बाद यह जो है, 2 nc0 x की power n, then इसके बाद यह जो है, then इसके बाद में यह जो है, nc2, यह पहला टर्म है, यह दोनों cancel हो जाएगे, फिर nc2 x की power n minus 2, a की power 2, clear? आशा. ठीक है, and so on, तो यह हमारे पास, यदि मैं इधर 2 नीचे भिज देता हूँ, तो x plus a, hold to the power n, plus x minus a, hold to the power n, equal to 2 times, that is called sum of odd terms, बोली है की नहीं है, आशा. odd terms, clear बिटा? आशा. और sum of odd terms, if the p be the sum of odd terms, तो यहाँ पर इसने इसको p बोला है, यहाँ पर इसने इसको p बोला है, यहाँ पर इसने इसको p बोला है, आशा. यहाँ यहाँ आशा. यहाँ यहाँ आशा. यहाँ यहाँ पर इसने इसको p कह दिया गया है, clear? कह दिया गया है, अहाँ. ओके, p कह दिया गया है, अब, हमें कह रहा है कि, odd, if p be the sum of odd terms, and q, the sum of event terms, q जो है, वो event terms का sum है, q जो है, वो event terms का sum है, तो अब हम q निकालते हैं, जो की event terms का sum कहलाएगा, तो q निकालने के लिए, हमें क्या करना पड़ेगा, event terms के sum के लिए, इसको minus करना पड़ेगा, ठीक है बिटा? जो है जो है, यदि मैं x plus a की पावर n की expansion लिखता हूँ, तो मेरे को क्या कह सकता हूँ, यह expansion क्या है, यह expansion है, nc0, x की पावर n, a की पावर 0, प्लस nc0, x, sorry, यह बटा 1 हो जाएगा, nc1, x की पावर n-1, a की पावर 1, up to dot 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 dot, देखो भाई, यह फिल करो, कि शुरुवात यहाँ पे, कौन से term से हो रही है, odd terms, odd, और यह जो term है, यह कौन से term है बेटा, even, तो इसमें सारे odd और even भरे हुए है, भरे हुए की नि भर हुए है, आँ सर्थ, तो x प्लस a की पावर n, odd term हमारे पास क्या है, जितने भी odd term का sum है, वो है p, है की नहीं है, और जितने भी even terms का sum क्या है, वो है, q है, q है, तो क्या मैं इस equation को 1 ले सकता हूँ, यह सुरुआ, ले सकता हूँ, अब देखिए, अब मुझे क्या चाहिए है, मुझे अगले में p-q चाहिए है, एक ही पावर न, आएगा, यह पहला odd term आएगा, आएगा की नहीं आएगा, एक ही पावर जीरो आएगा, ठेंक्यू बटा, और जो थर्ट तम आएगा, वो मैं लिख रहा हूँ, प्लस n c 2, x की पावर n minus 2, और minus a की पावर 2, प्लस a की पावर 2 ही बन जाएगा, बनेगा की नहीं बनेगा, आएगा से, तो यह सारे के सारे क्या है, odd terms है, है की नहीं है बटा, आएगा से, अगला जो term आएगे even वाले, देखिए दूसरे नमबर का जो term बनेगा, वो बनेगा n c 1, x की पावर n minus 1, a की पावर 1, बोलो बनेगा की नहीं बनेगा, और जो चौथा term बनेगा, n c 3, x की पावर n minus 3, a की पावर 3, clear की not clear, आएगा से, तो can I write, यह पूरी की पूरी जो term है, अगर मैं minus sign निकालनू, common तो यह p minus q है, तो हागी, sum of odd terms minus sum of event terms, होई की नहीं होई, यह सर्, नहीं होई क्या, होगई, होगई, so equation number 2, clear, हाँ सर्, अब मैं 1 को अगर मैं 2 से multiply कर दिता हूँ, तो क्या scene बनेगा देखे, अगर मैं 1 को 2 से multiply कर दूँ, तो x plus a की पावर n, क्योंकि left में देखे, यहाँ पर x plus a की पावर n बैठा हुगा है, बैठा है, इंटू x minus a की पावर n, that is equal to, उपर क्या था बिटा, sum of the terms थे, even and all, p plus q, और यहाँ पर क्या था, p minus q, clear, हाँ सर्, तो power है, तो मैं power को साथ में ले लेता हूँ, तो अंदर मैं बना सकता हूँ, इंको क्या बना सकता हूँ, मैं इसको, इसको मैं बना सकता हूँ, x minus a का, x plus a, into x minus a, की whole power, complete power n, और यह, प plus q, p minus q, that is equal to, p square minus q square, clear बिटा, yes sir, now x plus a, x minus a, बन जाएगा, bracket के अंदर, x square minus a square, की whole power n, equal to, p square minus q square, क्या हमें यही, प्रूफ करना था, आज़े, बिल्कुल सही, आगे समझ में आब आपको, कोई दिक्कत है क्या बिटा, आज़े, चले तो नोट कर लें इसको, ठीक है न, चले बना लिजे इसको, देखे हम जो यह तरीका कर रहे थे, इससे बहुत लेंदी हो जाता, तो इससे बिल्कुल आप नहीं जाएंगे, ओके, यह तरीका, नो, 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 यह तरीका, यस, यह नेक्स क्वेशन है, यह हो गया हमारा, क्वेशन नमर 15, इसको करते हैं, तो, पॉशन को पिक अप करते हैं, यह है हमारा क्वेशन, ठीक ना, क्या कहा जा रहा है इस क्वेशन में, कि, एक्स स्क्वेशन में, माइनस 3X प्लस 6, अपॉन 3X प्लस 4, लेस देन, 0 है, तो इस इनिक्वेशन को हमको सॉल्व करना है, तो सबसे पहले तो यह रेखिए, कि, क्या उपर की चीज, फेक्टराइज हो सकती ही की नहीं हो सकती है, मल्टिप्ले करने पर 6 चाहिए है, सम करने पर हमें, माइनस 3 चाहिए है, बताए, कोई चांस है इसके फेक्टराइज होने का, नाई सर्थ, इसके फेक्टराइज होने का, कोई chance नहीं है देखिए बच्छो यहाँ पे quadratic equation की एक super high approach लग रही है मैं यह कह सकता हूँ ठीक है देखिए एक चीज़ समझे जब भी आपके पास कोई quadratic equation ax square plus bx plus c की form में होता है ठीक ना ax square plus bx plus c की form में यदि quadratic equation होता है तो किसको represent करता है बेटा वो एक parabola को ओके यह जो है यह represent करता है parabola को ठीक है ना अब देखिए अगर a की value greater than 0 है तो यह upward parabola होगा यह upward parabola होगा और a की value अगर less than 0 है बेटा तो यह downward parabola होगा होगा ठीक है शौर यह सर अब देखो शौर बेटा की अगर यह parabola हमें root दे रहा है यदि इसके दो root निकल रहे है alpha beta ठीक है तो यह root कब निकलते हैं जब यह x-axis को काटे है और अगर यह x-axis को काटेगा तो definitely इसका कुछ पार्ट negative होगा क्या होगा इसका कुछ पार्ट यहाँ पे इसका कुछ पार्ट यह आपको negative देखना हो तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका इतना जो पार्ट है यह negative जा रहा है ठीक है यहाँ पे इसका यह वाला पार्ट negative जा रहा है तो यह condition कब होती है when d is greater or equal to 0 clear है ना तो यह condition हमारी तब बनती है जब d is greater or equal to 0 होता है तब यह condition हमारी बना करती है ठीक अच्छी बात है हमारी तब बन जाएगी अब दूसरी चीज दूसरी चीज यह है कि अगर डी लेस देन जिरो होगा क्योंकि डी ग्रेटर देन और इकटर जिरो होने पे आपको पता है कि दो रूट निकलते थे अल्फा बीटा और यदि डी लेस देन जिरो होगा बीटा तो कंडिशन आपको याद होगी नो रियल रूट बुली हाँ ना मतलब पैरा बूला हवा में ही उपर से चला जाएगा एक्स एक्स को क्रॉस नहीं करेगा समझ पा रहे हैं आपकी नहीं समझ पा रहे हैं आशा क्योंकि डी लेस देन जीरो है तो हम सबसे पहले देखते हैं यह जो हमारे पास पार्ट है यहाँ पे क्या यह ग्रेटर देन जीरो यह लेस देन जीरो का चांस बन रहा है इसमें कि नहीं बन रहा है ठीक ना सबसे पहले हम यह देखना चाहेंगे कि क्या यहां पे greater than zero और less than zero का case बन रहा है कि नहीं बन रहा है कितने part के लिए बटा यह ऊपर के part के लिए ठीक है बटा तो यह जो ऊपर का part है आमारे पास में x square minus 3x plus 6 इसका मैं comparison करता हूँ अपने quadratic equation e x square plus b x plus c equal to 0 से तो a equal to 1, b equal to minus 3, c equal to 6 है तो यहां से d की value जाएगी, वो आएगी b square minus 4 से राइट, so d equal to b square, means minus 3 का square, minus 4 into a की value है 1, minus 9, और c की value कितनी यह भी साभी है, 6 है, clear, तो minus 3 यहने की 9, और minus 24, क्या बात है, d की value negative आ रही है, आ रही है बटा, और d का मतलब negative का मतलब होता है, no real root, clear की not clear, no real roots, okay, no real root का मतलब यह है कि यहां पर जो हमारा बेटा, यह parabola है, बोलो yes की no, यह जो parabola हमाई पास है, यह actually x-axis के उपर है, बोलो हाई न, दिखा की नहीं दिखा, यह x-axis के उपर है, मतलब हर वक्त, क्योंकि भाई, cross ही नहीं कर रहा है, x-axis को, तो root ही नहीं है, मतलब इसकी value हमेशा positive होगी, yes की no, यह जो, उसका कारण है क्योंकि a इसका greater than zero है, मैंने बताया भी आपको, कि a greater than zero मतलब की उपर की तरफ जाएगा, और a less than zero मतलब नीचे की तरफ जाएगा, clear की not clear, आज सर, done बेटा, चलिए, तो यह हो गया हमाँ पास में, तो यह हो गया अपने पास में, अब देखिए, हमारे पास जो function है, यह वाला function बाचा है, तो उपर वाला तो positive हो चुका है, clear की not clear, आज सर, एक बार question को फिर से मैं ले चलता हूँ, x square minus 3x plus 6 upon 3 plus 4x, तो मैं लिख रहाँ था question, x square minus 3x plus 6 upon 3 plus 4x, यह यह था ना बेटा question, आज सर, इस लेस देंजीर, तो अभी अभी मैंने आपको क्या बता है, मैंने का बेटा, यह तो, यह सावित होई चुका है बेटा, कि यह universally positive है, बुली हाँ ना, अब भहिया, अगर उपर की चीज positive है, और answer less than zero, मतलब की बेटा negative आ रहा है, बुली हाँ ना, अगर positive है, और answer अगर negative आ रहा है, तो negative बनाने के लिए कौन होगा जिमेदार है, denominator होगा की नहीं होगा, की नहीं होगा, बताइए, मतलब denominator ही negative होगा, क्योंकि उपर plus है, तो नीचे क्या होना चाहिए, अभी तो answer less than zero, यानि की negative आएगा, यह सावित है, तो 4x less than zero minus 3, बतलब 4x less than minus 3, clear की not clear, means x less than minus 3 by 4, so your interval x belongs to minus infinity to minus 3 by 4, समझ में आकी नहीं है, कोई दिक्कत है क्या, so इस तरीके से यह question बनेगा, और इसका answer बनेगा, x belongs to minus infinity to minus 3 by 4, clear बता, yes, तो इसको एक बाद नोट कर लेंगा, अच्छे से, देखे, किया है क्या है क्या आपनने, कि तीन case बनते हैं बता, d greater than zero, d less than zero, और d equal to zero, और d less than zero है यहाँ पर, तो d less than zero में जो पैरावुला होगा, वो बिना टच करें उपर से निकल जाएगा, मतलब इसकी value positive ही positive है, ठीक है, तो एक बार इसको आप memorize कर लेंगा, आप शोर, मैं एक बाद बता देता हूं आपको, कि a x square plus b x plus c, जो आपको quadratic polynomial एक पैरावुला को शोर करता है, ठीक है बिटा, यह जो case है, upper mouth है, मतलब a greater than zero, और d की value क्या होगे बिटा, less than zero, clear, यह देखो बिटा, टच कर गया, एक ही point पर, मतलब alpha equal to beta, तो यह क्या case बनेगा बिटा, a greater than zero है, बट d equal to zero है, ठीक है, आँ सर, क्योंकि discriminant equal to zero कहता जागा, third case बिटा यह बनेगा, यह देखो, यह है, बोलो a greater है कि lesser है, lesser है, अब यह greater है यार, उपल की तरफ parabola का mouth, क्या कर रहा है, और d जो है, वो भी greater than zero है, क्योंकि दो roots मिल रहे हैं, अब नहीं है समझ में, समझ गया से, चले आंगे, आँ से, अभी नहीं चलना आँगे, पहले इसको नोट करो, सच में समझ में आया ना बिटा, चले आपकी memory के लिए, यहाँ पर मैं तीन case और बना देता हूं, देखे, पहला case है, डी greater than zero, मतलब, distinct root, दो अलग अलग root, और a less than zero, a की value less than zero है, मतलब कैसा जाएगा भीया, नीचे के लिए, downward जाएगा, यह होगा less than zero, clear, आसर, और d greater than zero, मतलब किते root होते हैं, दो root, alpha, beta, बीटा, clear की not clear, आसर, एक के साहर देखते हैं, अगर d equal to zero, और a is less than zero, मतलब a negative है, मतलब parabola downward जाएगा, बट alpha, beta बीटा बीटा सेम है, तो a की point पे touch करेंगे, clear, alpha equal to zero, last, अगर d less than zero होगा, और a भी less than zero होगा, तो मतलब बीटा quadratic equation क्या होगा, negative ही negative होगा, yes or no, यह negative जाएगा, क्योंकि a less than zero है, x access के नीचे रहेगा, सामझ मा गया, yes sir, मतलब इसकी value, इसकी value हर जगहे negative होगी, okay, yes sir, any problem, no sir, चलिए, तो अब अगले question की ओर हम चलते हैं, next question, यह होगया हमारा, 15, 16 बना बिट आप से, 16 देन सर, done, बस कुछ, चिसे नहीं है, बड़ आप होगया, चलिए, नहीं, done नहीं कहलाएगा, बिटा, पूरा ही गन्ना परेगा, चलिए, cos upon sin, and sin upon cos, and sin a cos, cos a cos b, minus sin a sin b, तो बिटा, यह किसका formula होता है, यह होता है, फॉर्मूला cos a plus b का, cos a plus b, so cos a की जगे बैठा हुआ है, a plus 15, plus b की जगे बैठा हुआ है, a minus 15, बैठा है की नहीं बैठा बिटा, आश्य, so a minus 15, 15 से 15 cancel हो जाएगा, बिटा, नीचे तो हई है, sin a cos a, क्या बैठा हुआ हुआ बिटा, sin a cos a, clear, आश्य, नहीं, को कर सकता हूँ, एक काम कर सकता हूँ मैं इसमें, की sin a minus 15, into cos a minus 15, डन बिटा, आश्य, तो मैं 2 का नीचे डिवाइड, और 2 का उपर multiply, क्योंकि हिसाब बराबर, ओके, आश्य, clear की not clear, अब ये देखिए, उपर बज़ गया, 2 और cos a plus a, अंदर क्या बचा, 2 cos 2 a, 2 cos 2 a, very good, देखिए, यहाँ क्या एक identity बन रही है, 2 sin a cos b, 2 sin a cos b, तो 2 sin a cos b, का formula क्या होता है, sin a plus b, plus sin a minus b, यह सोता है की नहीं होता, हाँ सर, sin a plus b, sin a plus b, sin a plus b, sin a minus b, मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे, sin a plus b, एक ही जगह है, a minus 15, a minus 15, plus, सुरी बटा, a plus 15 था है यहाँ पे, तो a plus 15, plus a minus 15, राइट, साइन a plus b, plus sin, a minus b, तो a plus 15, minus of a minus 15, शौर आप यहाँ पे गलती करते हैं, bracket नहीं लगाते हैं, तो minus of a minus 15, तो minus minus plus हो जाएगा, clear की not clear, अच्छे, अब देखिए, 15 से 15 cancel, तो उपर तो बचा है, 2 cos 2 a, नीचे बच जाएगा, sin a plus a, मतलब sin 2 a, clear, साइन 2 a, plus, a से a cancel, sin 30, बचेगा, तो यह हो गया, बचा कितना, 2 cos 2 a, और sin 2 a, plus, sin 30 की वैली, बचा 1 by 2, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, 2 2s of 4, पहले तो LCM होगा, बचा, तो नीचे बनेगा, 2 sin 2 a, plus 1, और उपर 2, 2 जाब 4 cos 2 a, clear बचा, तो यह आगया अपने पास, 4 cos 2 a upon, 1 plus 2 sin 2 a, राइट, चले इसे नोट करें हैं, चले अगला question देखिए, question अब 17 बन गया बचा, बहुत easy question, domain, I think, minus 2 से लेगे, plus 2, तो range बचा, 0, 2, 2 हो जाएगा, इसे range निकाला बचा, clear के not clear, range नहीं मना, निकाला नहीं हो जाएगा, find the domain of the function, सही बात है, तो range भी हलाकि निकाल दिया, भाई साबने यहाँ पर, तो range निकाल लो बेटा, तो 0, 2, 2 हो रहाएगा, 0, 2, 2, बनेगा नहीं बनेगा, बन जाएगा से, देखिए, कैसे करेंगे range के लिए, y is equal to, अपने पास, जो है, function है, y equal to है, 4 minus x square, question क्या था, under root 4 minus x square, ठीक है, यह यह ना question, y is equal to, under root 4 minus x square, yes, done, तो आपको पता है कि, x की value जो है, वो जा रही है, कितनी, minus 2, 2, plus 2, यह अपने domain में निकाला, yes or no, yes sir, तो x square कहा से कहा जाएगा बेटा, 0 से लेके, 2 तक जाएगा, because negative तो जा नहीं सकता है, clear, yes sir, x square, 0 से लेके 2 जाएगा, अब हमें क्या चाहिए, 4 minus x square, oh, sorry, यहाँ पर, 0 to 4 लिखना चाहिए, मुझे, because square है, sure, 0 to 4 होगा न, square है, 0 to 4, अब मुझे क्या चाहिए, 4 minus x square, clear, 4 minus x square, मतलब मैं 4 से दोनों तरफ सब्ट्रैक कर दूँ, कर दूँ, तो 4 minus x square, यदि मैं सब्ट्रैक पहले करता हूँ, तो minus x square बनेगा मेरे पास, पहले मैं minus x से multiply करूँगा, तो minus x से multiply करूँगा, तो inequality पलट जाएगी, यह बन जाएगा minus 4, और यह बन जाएगा 0, clear, yes sir, inequality पलट गई न, पहले 4 से less था, अब 4 से greater हो गया, now, अब मैं add करता हूँ 4, तो 4 minus 4, यहाँ पह 4 minus x square, less than or equal to 0 plus 4, clear, not clear, clear, so this is lying between 0 to 2 plus 4, okay, yes sir, now square root ले लिजे, तो 4 minus x square का root ले लेंगे, तो 0 से ले करके, 4 का root कितना हो जाएगा, 2 plus 2, because यह positive है, clear, yes sir, so answer कितना हो जाएगा अपने plus, कि इसकी जो range होगी, y belongs to 0 to 2, clear, yes sir, एक तरीका यह है, और एक तरीका जो अपने यहाँ पे book में लिखा हुआ है, x की value निकालके, वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है, आज सर, note कर ले, yes sir, चलिए, next question देखते हैं, हमारा, evaluate 2 plus cos theta sin theta, if 10 theta 2 by 2, 10 theta 2 by 2 equal to 2, बना, आज सर, बन गया, answer बोली कितना है, नहीं बना, नहीं बना, देखे तो cos theta, और sin theta को हमको, 10 theta by 2 की formula में लिखना था, कौन सा formula यूज़ोगा, मैं आपको बताता हूँ बिटा, देखे, आपको पता है, sin 2 theta equal to होता है, 210 theta upon, 1 minus 10 square theta, बोलिए होता है कि नहीं होता, नहीं होता क्या, प्लस होता करना है सर, प्लस का करना है, यहाँ पे, प्लस, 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 हाँ बेटा, 1 plus 10 square theta, clear की not clear, तो जब double angle में यह होता है, तो single angle में, sin theta equal to, 210 theta by 2, upon, 1 plus 10 square theta by 2, नहीं होगा क्या, और cos 2 theta, हम लोग जानते हैं, यह होता है, 1 minus 10 square theta by 2, 2 theta में, 1 minus 10 square theta, upon, 1 plus 10 square theta, होता है की नहीं होता बेटा, तो cos theta में, half angle बन जाएगा, 1 minus 10 square theta by 2, upon, 1 plus 10 square theta by 2, clear की not clear, जब चलिए, वैलिपूट कर दीजे, इस पे, cos theta और sin theta की, रखेंगे वैल्यू, आँ से, चलिए, रखी वैल्यू, देखें, आ चुका है, तो cos theta और sin theta, सारी वैल्यू रख दीजे, और 10 theta by 2 की, finally value, तू रख दीजे, और answer निकाल दीजे, देखें, बच्चों, तो इसको solve करने के लिए, हम, 1 minus 10 square theta by 2, तो 10 theta by 2, 2 है, तो उपर हो जाएगा, 1 minus 2 का square 4, और नीचे, 1 plus 4, तो कितना आ गया, minus 3 by 5, ये cos theta की value आई है, sin theta भी हमें चाहिए, तो sin theta कितना है, 2, 10 theta by 2, तो 2 into 2, 10 theta by 2 की value 2 है, और नीचे, 1 plus 2 का square, यानि की 4, तो ये हो गया कितना, 4 by 5, अब हम यहाँ पर value पुट कर देनी है, value आ जागी हमें पस, 1 upon, 2 की जगे 2 है, cos theta हमें पस कितना आया है, minus 3 by 5, और plus sin theta हमें पस कितना आया है, 4 by 5, तो LCM मैं पूरे का नीचे ले लूँगा, तो यहाँ पर down में LCM आ जाएगा 5, तो 5 कुझा 10, minus 3, plus 4, ठीक है, और यहाँ से 5 सबसे उपर चला जाएगा, तो 5 उपर गया, 10 plus 14, 10 plus 14, 14 minus 3, यानि की 5 upon 11, हाँ देखे, यहाँ पर आंसर 11 upon 5 दिया गया है, वो गलत है, 5 upon 11 आएगा आंसर, क्योंकि भाई, यह 1 के upon में बैठा हुआ है, तो आंसर हो जागा 5 by 11, थोड़ी सी यहाँ पर misprint है, इसको सही कर लेजे, ठीक है ड़न बिटा? Yes, sir. So correct answer is 5 upon 11, Next, 21 बन गया? Yes, sir. आंसर क्या था, बताईए? 720. 720, बिलकुल सही है. So, टीन इवें नमबर थे? आज़ी, क्या क्वेस्टन कह रहा था? How many six digit number can be from 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, in 10th, if the 10th units place are always with even reputation is not allowed? हाँ, मतलब की 10th place और unit place को occupy करना है, ठीक है? So, 3 even number है, जिसमें 2 को occupy करना है, 3P2, और बच गये 5 number और 4 places, तो 5P4, बिलकुल सही है. चलिए, 3P2 into 5P4, यह solution आपके सामने दिया गया है. Yes, sir. इसके बाद हमारे पास आता है question number 24, prove that log B base A पे, फिल लॉग यहाँ पे B base on 2A, और log B base 4 A A P बना रहे हैं, ठीक है? कैसे करेंगे देखें इस question को? 24 number question, तो यहाँ पे A P की property होती है, कि हम इसको कुछ ऐसे कर सकते हैं, देखें, इसको मैं थोड़ा सा simplify तरीके से करता हूँ, दूसरे तरीके से करूँगा इसको, वो देखेंगे आप. देखें, आपके सामने जो question है, कहरा है कि, वन अपॉन लॉग बेस पे A है, और यहाँ भी है, इंडेक्स में, वन अपॉन लॉग 2A, बेस पे यह है, इंडेक्स में भी बठा हुआ है, वन अपॉन लॉग 4A, यहाँ पे बठा है, अब एक property मैं आपको बता दूँ, कि 1 अपॉन लॉग बेस A है, इंडेक्स B है, बेटा अपॉन वन हटेगा, और यह बन जाएगा लॉग B बेस A, चेंज हो जाता है, ओके, ख्लियर हुआ कि नहीं हुआ, चलिए, तो यह चाह हो जाएगा बेटा, उपर जाकर कि, यह बन जाएगा B बेस पर A, और यह बन जाएगा B बेस पर 2A, और यह बन जाएगा log B बेस पर 4A, शो करना है कि यह AP में है, तो AP में क्या रूल होता है, AP में रूल होता है कि, दोनों का डिफरेंस सेम होना चाहिए, है ना, अगर यहां पर डिफरेंस दोनों का सीम आ गया तो तो सही बात है यह एक पी में है तो देखें क्या कर सकता हूं मैं लॉग मैं डिफरेंस निकालता हूं काुमन डिफरेंस वी बेस टू ए- लॉग डिस पर ए एक कॉमन डिफरेंस यह हो गया इसको अब डीन ले लीजे उमाग वाग मैं जाएनिकाल दीतू लॉग बीमेस पर कि ए प्रसुली Dur इंद नायुकिए तो यहां देखें एक होती पैटा लॉग e base पे m minus log e base पर n equal to log m by n division में log subtraction में जाता है और multiply में add होता है ठीक है? आज़र तो log b base पर क्या जाएगा? 2a उपर a नीचे cancel हो गया क्या गया बिटा? log b base पर 2 पहला common difference आया की नहीं आया? आज़र दूसरा common difference निकालता हूँ बिटा d2 common difference log base b है क्या हो जाएगा? m upon n m की जगा है 4a upon 2a अभी भी a से a cancel 4 by 2 कितना आ गया बिटा? log b base पर 2 तो clear देख रहा है कि common difference d1 d2 के equal है तो ये जो series है ये क्या बना रही है? a p क्या बना रही है? a p clear की note clear? आज़र चलिए से note कर लिए जब ठीक है ना तो क्या property लगी है? कुछ property log ले दिन की याद कर लो बिटा क्योंकि 12th class में बहुत ज़्यादा काम में आएगी एक property याद कर लो बिटा जो यहाँ पर feel लग रही है log a base b equal to 1 upon log b base a ठीक है बिटा? आज़र दूसरी प्रपर्टी log of m upon n a base पे equal to log a base पर m minus log a base पर n नोट कर लिजे चलिए last question देखते हैं last question है 26 क्या कहरा भाई साब 26 26 का कहना है की 26 question की ओर चलते हैं in the expansion 1 plus x की पावर 40 the coefficient of t 2r plus 1 and r plus 2 are equal clear है बिटा? आज़र अब देखी क्या होता है बिटा 1 plus x की पावर n में r plus 1th term क्या होता है आपको याद होगा r plus 1th term जो इसका general term होता है ncr clear? आज़र into x की पावर r क्योंकि 1 की पावर n minus r होगा कोई फर्क ही नहीं आएगा आएगा की नहीं आएगा बताए आज़र अब वैसे भी आपको पता ना मतलब 1st term में 0 आता है 2nd term में 1 आता है तो जो आता है उससे कम सियारत बनता है बनता की नहीं बनता? आज़र तो यहां पे देखे 1 प्लस x की पावर 40 में एक है t2r प्लस 1 तो t2r प्लस 1 कितना बनेगा भाई साब? 40 c 2r clear? यस सर्थ तो कि भाई 2r प्लस 1 है तो 1 हट जाएगा और 2r आ जाएगा 40 c 2r और कितना जाएगा? x की पावर 2r यस की नो? यस सर्थ यह 2r प्लस 1 टर्म हो गया हो गया? हाँ सर्थ अगला t r प्लस 2 क्या बनेगा भाई साब? 40 c r बनेगा x की पावर x की पावर r यस की नो? हाँ सर्थ यह clear है आपको की नहीं है clear? यस सर्थ चली तो यह है क्या कह रहा है? कह रहा है कि इनकी कोफिशंट जो है वो क्या है? एक्वल है अब भळिया रहा कोफिशंट देख लो कौन कौन है? तो कोफिशंट पहले वाले का ये है क्योंकि ये तो variable होता है और variable के साथ उसको coefficient बोलते है और दूसरा coefficient ये है है तो मैंने बताया था कि बिल्कुल सझाई Qt कि यहां पर हमसे गलती हुई है यहां पर प्लस तर्म को एक्वल बोला गया था यह देखिए आर प्लस टू तो यहां पर आएगा आर प्लस वन क्योंकि आर प्लस टू से एक कम होगा आर प्लस वन बोली होगा की नहीं होगा क्योंकि हमें से कम ही आता है न यहां एक कम आता है तो आर प्लस वन और यहां X की पावर आर प्लस वन तो अब हम कंपेर करें तो 40C2R एकोल स्टू 40C आर प्लस वन नौ दे आर कंपरेबल तो दोनों का सम 2R प्लस आर प्लस वन एकोल स्टू 40 स्टू 3R एकोल स्टू 40-1 एकोल स्टू 3013 बन जाएगा नोट कर लिजिए तो वही प्रॉपर्टी लगी है जो कई बार एक्जाम में आई है कोफिशेंट करना पड़ रहा है यहांग लगी है